नमस्कार, बुलेटिन कोविड 19 में आप सबका स्वागत है और मैं हूँ याशु गांधी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, पृथ्वी विज्ञान और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने घोषणा की है कि जैव प्रौद्योगिकी विभाग और वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने कोरोना वायरस के हजार से अधिक उपभेदों का अनुक्रम किया है। कोरोना वायरस अनुक्रमण से प्राप्त जानकारी का इस्तेमाल दवाओं के निर्माण और वायरस के खिलाफ टीके विकसित करने के लिए किया जा सकता है। चूँकि वायरस तेजी से अपने आरएनए को बदलता है, इसीलिए शोधकर्ताओं के लिए ये समझना आवश्यक होता है कि वायरस का कैसे विकास हो रहा है, विभिन्न उपभेद मानव शरीर के साथ परस्पर कैसे क्रिया करता है और कोविड 19 के खिलाफ ड्रग्स कैसे बनाया जाए जो कि भविष्य में भी कारगर हो। इस अवसर पर डॉक्टर हर्षवर्धन ने सीएसआईआर द्वारा विकसित कोविड 19 प्रौद्योगिकियों और उत्पादों का एक सार संग्रह भी जारी किया। संकलन में कई प्रौद्योगिकियों और उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जिसमें डायग्नोस्टिक से लेकर दवाओं, वेंटिलेटर और पीपीई किट तक 100 से अधिक प्रौद्योगिकियां, तिरानवे उद्योग साझेदार सूचीबद्ध हैं और इनमें से 60 से अधिक प्रौद्योगिकियां उद्योग जगत में स्थानांतरित भी हो चुकी हैं। और आइए सुनते हैं इस पर डॉक्टर हर्षवर्धन ने और क्या कुछ कहा।
सब वैज्ञानिकों को हमने कहा कि आप बड़ी बड़ी रिसर्च करते हैं, लंबे समय तक करते हैं और लंबा समय करने के बाद उसके नतीजे निकलते हैं जो आप इंडस्ट्री के माध्यम से लोगों को पहुंचाते हैं। लेकिन कोविड के खिलाफ जो जंग है, इसमें हम लंबी इंतज़ार नहीं कर सकते। आपको जो कुछ भी करना है, अपनी योग्यता का, अपनी ताकत का, अपने साइंटिफिक इंटेलेक्चुअल एक्यूमेन का, इन सब बातों का आप जो परिचय है, अगले कुछ ही हफ्तों में, कुछ ही महीनों के अंदर हमको दीजिए। और आज मुझे खुशी है कि एक अभी एक कॉम्पेंडियम को मुझे रिलीज़ करने का सौभाग्य मिलेगा, जिसमें लगभग 100 से ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ जो पिछले तीन महीने के अंदर और विविध क्षेत्र जो कोविड के खिलाफ जंग के लिए इम्पोर्टेंट है, उनके बारे में उनको साइंटिस्ट ने टेक्नोलॉजीज़ को विकसित कर लिया। विकसित करने के बाद तिरानवे इंडस्ट्रीज़ के माध्यम से उनको लोगों तक पहुंचाने का काम कर लिया। और जब मैं देख रहा था इस कार्यक्रम में आने से पहले लिस्ट, तो बड़े-बड़े देश की इंडस्ट्रीज़, कोई रिलायंस की इंडस्ट्री है, कोई टाटा सन्स है, कोई बीएचईएल है, कोई बीईएल है और बहुत सारे एमएसएमईज, ये सारे लोग इसके अंदर हमारे जुड़ गए हैं।
कोरोना संक्रमण के इस संकट काल में मरीजों की संख्या में अपेक्षित वृद्धि या गिरावट के अनुमानों से अधिकारियों को भविष्य के लिए पर्याप्त चिकित्सा और अन्य व्यवस्था को सुदृढ़ करने में मदद मिल सकती है। इस मुद्दे पर काम करते हुए बेंगलुरु के Jawaharlal Nehru Centre for Advanced Scientific Research यानी कि JNCASR ने महामारी से निपटने के लिए पूर्वानुमान लगाने वाला एक ऐसा मॉडल तैयार किया है जो महामारी के समय पूर्व सूचना देकर आवश्यकताओं के बारे में बताएगा। ये मॉडल बताएगा कि कितने मरीजों और किस तरह से मरीजों की चिकित्सा के लिए कौन-कौन सी चीजों की जरूरत होगी। पूर्वानुमान के आधार पर परीक्षण क्षमताओं और महत्वपूर्ण देखभाल सुविधाओं की यथोचित व्यवस्था करने में मदद मिलेगी। इसी के साथ देश में COVID- 19 के कारण मृत्यु दर को कम किया जा सकेगा। जैसा कि इस रोग का चरित्र और लोगों के इस बीमारी के प्रति व्यवहार का पैटर्न में लगातार बदलाव देखा जा रहा है, ऐसे में पूर्वानुमानकर्ताओं की ओर से निरंतर सतर्कता की आवश्यकता होती है और ये मॉडल मापदंडों में अनिश्चितताओं को ध्यान में रखता है और प्रतिनिधित्व का उपयोग करके क्षतिपूर्ति करके संक्रमण की सूचना देता है। शोधकर्ताओं ने इटली और न्यूयॉर्क जैसी जगहों में संक्रमण और मौतों की संख्या का अनुमान लगाकर इस मॉडल का परीक्षण किया है और मॉडल के परिणाम वास्तविक परिणामों से निकटता से मेल खाते हैं। शोधकर्ताओं ने भारत के लिए भी इस प्रकार के पूर्वानुमान का अभ्यास भी किया है, जहां संक्रमण और मौतों की संख्या के अनुमान के अलावा किसी खास स्थान पर अस्पतालों के लिए महत्वपूर्ण संस्थानों की आवश्यकताओं का अनुमान भी लगाया है। कोरोना वायरस के खिलाफ दवाओं और टीकों की प्रभावकारिता को लेकर विभिन्न प्रकार के नैदानिक परीक्षण लगातार चल रहे हैं। इस क्रम में एक पुनर्उपयोग दवा फेविपिरविर ने COVID- 19 के हल्के से मध्यम लक्षण वाले रोगियों के उपचार में अच्छे परिणाम दिखाए हैं। और इस मामले में अच्छी खबर यह है कि सीएसआईआर भारतीय रासायनिक प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईसीटी ने इस सक्रिय फार्मास्यूटिकल संघटक एपीआई को संश्लेषित करने के लिए स्थानीय रूप से उपलब्ध रसायनों का उपयोग करके एक किफायती प्रक्रिया विकसित की है और इस प्रौद्योगिकी को प्रमुख दवा कंपनी मेसर सिप्ला लिमिटेड को हस्तांतरित कर दिया गया है। सीएसआईआर आईआईसीटी द्वारा विकसित ये तकनीक बहुत ही प्रभावी और किफायती है और सिप्ला बहुत कम वक्त में बड़ी मात्रा में उत्पादन इसका कर सकती है। सिप्ला ने अपने विनिर्माण सुविधा में इस प्रक्रिया को बढ़ाया है और भारत में इस उत्पाद को लॉन्च करने की अनुमति के लिए डीसीजीआई से भी संपर्क किया है। तो आज के इस अंक में बस इतना ही। बुलेटिन कोविड 19 के अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे। तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखिए और हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।